Hello, welcome to my YouTube channel. आज हम आपके साथ डिस्कस करेंगे lecture five Indian polity special M Q M C Q series जो अभी चल रही हैं। बाकी जो चार लेक्चर्स हैं वो ऑलरेडी अपलोड हैं वेबसाइट ये सॉरी यूट्यूब चैनल पे, तो आप वो देख सकते हैं। ये है लेक्चर फाइव जो रिलेटेड है पंचायत राज, जो भी इसमें एम सी क्यूज़ हैं वो पंचायत राज के रिलेटेड हैं। तो ये एक स्पेशल MCQ series है for LLB, BLLB जो एंट्रेंस एग्ज़ाम होने वाले हैं। जो BLLB का एग्ज़ाम है वो शेड्यूल है सिक्स्थ जुलाई। तो ये स्पेशल MCQ series इसलिए लाई है कि आपको कुछ बेनिफिट मिल जाए एग्ज़ाम में, और ये एसएसबी के लिए भी फ़ायदेमंद है। तो आप ये जो चार ऑलरेडी वीडियोस अपलोडेड हैं यूट्यूब चैनल पे वो आप देख सकते हैं। Lecture five video number five special MCQ series Indian polity. चलिए वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट जो क्वेश्चन है, पहला question, which of the following committee recommended for Panchayat Raj system in India? कौन सी कमेटी ने रिकमेंड किया है panchayat raj system in India? ये चार कमेटी, इन जो चार ऑप्शंस दिए गए हैं नीचे, इनमें से आपको बताना है कौन सी कमेटी ने पंचायत राज रिकमेंड किया है इंडिया में। इसका जो सही ऑप्शन है वो है option number B, Balwant Balwant Rai Mehta committee जो है इसने रिकमेंड किया है panchayat Panchayat Raj system in India. Next question, question number two है, how many tiers are there in the Panchayat Raj system of India? कितने टायर होते हैं पंचायत राज सिस्टम इंडिया में? तो ये क्वेश्चन ये बहुत एग्जाम्स में पूछे गए हैं और आते भी हैं ये क्वेश्चन एग्ज़ाम में। पंचायत राज बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है एग्ज़ाम के लिए। यह क्वेश्चन नंबर टू, कितने टायर्स होते हैं पंचायत राज सिस्टम ऑफ इंडिया? तो इसका जो सही ऑप्शन है वो है option number C, three tier Panchayat Raj जो होता है सिस्टम इन इंडिया में। कुछ स्टेट में चार टायर भी हैं। तो जो इंडिया का सिस्टम है जो मेनली है वो है थ्री टायर सिस्टम। इसमें जो आता है फर्स्ट है ग्राम सभा, ग्राम सभा, सेकंड है ब्लॉक समिति, ब्लॉक समिति, थर्ड है ज़िला ज़िला परिषद, ज़िला परिषद। जो तीन three tier Panchayat Raj system जो इंडिया में है यह है फर्स्ट फर्स्ट है ग्राम सभा, दूसरा है सेकंड ब्लॉक समिति, थर्ड वन ज़िला परिषद। यह है क्वेश्चन नंबर टू का answer option number C. Next question है, which of the following system is established on the basis of the direct election? कौन सा डायरेक्ट इलेक्शन पे इस्टेब्लिश है? जो डायरेक्ट इलेक्शन है जिसमें लोग डायरेक्टली वोट अपना वोट कास्ट करते हैं और अप, अपना जो रिप्रेजेंटेटिव वो चुनते हैं, इनमें से आपको बताना है किस में डायरेक्ट इलेक्शन होता है। ग्राम पंचायत, ब्लॉक कमेटी, ज़िला परिषद, या option D both A and C. तो ग्राम पंचायत जो होते हैं, जो विलेज लेवल ग्राम पंचायत, उसमें डायरेक्टली हम अपना जो वार्ड मेंबर होता है, पंच हो, सरपंच होता है, तो वो डायरेक्टली इलेक्शन होता है इसमें डायरेक्टली वो। और जो ब्लॉक हैं ये इनडायरेक्ट होता है, ब्लॉक कमेटी, ब्लॉक समिति, जो ब्लॉक लेवल इलेक्शन होती है इनडायरेक्ट होता है, और ज़िला परिषद ये डायरेक्ट डायरेक्ट इलेक्शन होता है इसके लिए। तो इसका जो सही है वो option number D, both A and C, answer option number D. Next question हम देखते हैं, which of the following statements is not correct. आपको बताना है इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है। पहला जो है, Panchayat Raj was established in India by Jawaharlal Nehru, ये ऑप्शन सही है, ऑप्शन सही है। Madhya Pradesh was the first state which implemented the Panchayat Raj system in India, ये ऑप्शन जो आपको बताना ये गलत ऑप्शन है, इसमें जो ये वाला आएगा क्योंकि मध्य प्रदेश नहीं है, ये है राजस्थान। राजस्थान फर्स्ट स्टेट है इंडिया में जिसमें पंचायत राज सिस्टम इम्प्लीमेंट किया गया है। तो इसमें जो है राजस्थान, मध्य प्रदेश नहीं है, ये है गलत ऑप्शन। तो इसका जो सही बनेगा आंसर वो है ऑप्शन बी, जो सही नहीं है। राजस्थान के बाद आंध्र प्रदेश में इम्प्लीमेंट हुआ था पंचायत राज सिस्टम। जो ऑप्शन सी ये सही है। Seventy third constitutional amendment act was implemented in 1992। जो सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है ये पंचायत रिलेटेड है, पंचायत, और जो सेवेंटी फोर है वो है म्यूनसिपलिटीज़ के रिलेटेड। तो जो option number D Tamil Nadu is adopted the bicameral method, ये भी सही है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, which of the following article is related to Panchayat Raj. आपको बताना है कौन सा आर्टिकल पंचायत राज के रिलेटेड है। Option A two forty three, B three two four, option C one two four, option D seventy three. जो इसका सही है वो है ऑप्शन ए 243 आर्टिकल। ये किसके रिलेटेड है? पंचायत राज, पंचायत राज आर्टिकल 243। अब हम देखते हैं next question, which what was the main purpose behind bringing the Panchayat Raj system to India. को क्या मेन पर्पस था जिसकी वजह से पंचायत राज सिस्टम इंडिया में लाया गया था? तो ऑप्शन ए है to prevent criminalisation of politics, ये गलत है, ये तो इसका सही नहीं है purpose. B development of villages, ये भी सही नहीं है, सही तो है ही, डेवलपमेंट होता है, मगर इसका जो मैन है, मेनली मेन पर्पस है वो बताना है आपको। डेवलपमेंट भी होता है पंचायत, जब आ, लोग अपना रिप्रेजेंटेटिव इलेक्ट करते हैं तो वो अपने जो गाँव हैं उनके लिए डेवलपमेंट के लिए वो आगे आते हैं और अपने डेवलपमेंट के लिए वो काम करते हैं, विलेज के डेवलपमेंट के लिए। तो जो आपको मेन पर्पस बताना है वो है option number C, dis decentralisation of the political power to general people. इसका जो सही है वो है option number C, decentralisation of political power to general people.
अब हम देखते हैं next question, which schedule was added to the constitution by 73rd Constitutional Amendment Act। आपको बताना है कौन सा शेड्यूल ऐड किया गया है 73rd constitutional amendment act से। तो ये है पंचायत राज, पंचायत पंचायत के रिलेटेड है सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट। इसमें जो शेड्यूल है वो है schedule number eleventh, option number D. इसका जो सही है वो है ऑप्शन नंबर डी। जो ट्वेल्थ शेड्यूल है वो है म्यूनसिपलिटीज़ के रिलेटेड। एलेवेंथ है पंचायत और ट्वेल्व है म्यूनसिपलिटीज़। तो इसका है सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से ऐड किया गया है schedule eleventh in Indian constitution. अब हम देखते हैं next question, which statement is not correct regarding Gram Sabha. आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है regarding Gram Sabha. It is a body consisting of person registered in the electoral rolls of village comprised within the area of panchayat level. Second option है it is a village assembly consisting of all the registered voters in the area of panchayat. Third one है option number C, its powers have been determined by the central government. D, its powers and functions at the village level are like state legislature at state level. इसका जो आपको बताना है कौन सा सही नहीं है, इसमें जो सही नहीं है वो है ऑप्शन सी, इसका आंसर आएगा। इसमें बता रहा है its power is determined by the central government. Central government नहीं है इसमें, इसका जो पावर डिटरमाइन कर रहे हैं वो कर रहे हैं स्टेट लेजिस्लेचर, स्टेट लेजिस्लेचर। तो इसका जो सही बनेगा ऑप्शन वो है C. Question number eight. Next है question number nine, which statement is true about Panchayat Raj. आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है पंचायत राज के बारे में। Panchayat Raj, option A, block Panchayat Samiti should be constitute with directly elected members. ये गलत है क्योंकि पंचायत समिति इसमें डायरेक्ट इलेक्शन ही होते हैं। आपको बताएँ सही कौन सा है, ये पहला स्टेटमेंट गलत है क्योंकि ब्लॉक समिति में डायरेक्ट, पंचायत समिति में डायरेक्ट इलेक्शन नहीं होते हैं। Minimum age should be eighteen years contest election है, ये भी गलत है क्योंकि मिनिमम जो एज है वो है ट्वेंटी वन ईयर्स। अगर आपको इलेक्शन कंटेस्ट करने हैं पंचायत में तो आपकी एज होनी चाहिए ट्वेंटी वन ईयर्स। अगर आपको वोट कास्ट करना है तो वोट जो कास्ट करते हैं उनकी एज एटीन ईयर्स अबव होनी चाहिए। मगर जो इलेक्शन कंटेस्ट करेंगे, इलेक्शन में पार्टिसिपेट करेंगे तो उनकी एज होनी चाहिए पंचायत में ट्वेंटी वन ईयर्स। तो ये क्वेश्चन ऑप्शन बी गलत है। Option B, election of the Panchayat Raj institution is conduct under the guidance of state election commission. ये ऑप्शन सी सही है क्योंकि स्टेट इलेक्शन कमीशन ही पंचायत, इनके गाइडेंस में ही पंचायत के इलेक्शन होते हैं। अब आपको बताना है जो स्टेट असेंबली के हैं, स्टेट असेंबली के जो एम एल एज होते हैं, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली, उनका जो इलेक्शन है वो Election commission of India conduct करता है, उनकी गाइडेंस में होता है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया। जो स्टेट इलेक्शन कमीशन है उनकी गाइडेंस में होता है पंचायत के इलेक्शंस, म्यूनसिपलिटीज़ के इलेक्शंस। जो लेजिस्लेटिव असेंबलीज होती हैं स्टेट के या लोकसभा पार्लियामेंट के इलेक्शंस होते हैं वो कंडक्ट करवाते हैं कौन? Election commission of India. State election commission panchayat और म्यूनसिपलिटीज़ के लिए इलेक्शन कंडक्ट करते हैं। तो इसका जो बनेगा सही है वो है ऑप्शन सी, तो ये सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। How many posts are reserve for the women at all levels in Panchayat Raj system? कितने पोस्ट्स रिजर्व होते हैं वुमेन के लिए ऑल लेवल्स, जो भी लेवल हैं पंचायत के, चाहे ग्राम सभा हो, पंच फर्स्ट है ग्राम सभा, सेकंड है ब्लॉक समिति, थर्ड है ज़िला परिषद। आपको बताना है ऑल इन ऑल लेवल्स कितने पोस्ट रिजर्व होते हैं वुमेन के लिए। तो इसका जो सही ऑप्शन है वो है option number first, one third seats जो रिजर्व होते हैं for womens in all levels of Panchayat Raj system. तो ये था end of the video. Thank you very much for watching this video.